नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक प्रश्न हमारे कमेंट बॉक्स में कई सारे बच्चों ने पूछा था, वो ये था कि हम फ्रेशर हैं और अभी जो है हमने अभी अभी तैयारी शुरू की है, तो अगर हम अभी से roaro 2022 की वैकेंसी के लिए सीरियस हो जाएं तो क्या हम इस पेपर को निकाल सकते हैं, इसमें फाइनल सिलेक्शन ले सकते हैं? तो देखिए, इस मामले में इस प्रश्न का उत्तर अब मैं इंडिविजुअली सबको देने के बजाय मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बना दिया जाए। देखिए, इस पे मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप ये समझिए कि आपको समय कितना मिल रहा है आरओ की तैयारी करने में। आपकी आरओ की जो नोटिफिकेशन है वो दिसंबर में आना संभावित है, ठीक है, और नोटिफिकेशन आने के 4 से 5 महीने लग जाएंगे। 4 महीने तो मान ही लीजिए आप, अप्रैल के लगभग आपका प्री एग्ज़ाम होगा। प्री एग्ज़ाम के बाद एक डेढ़ महीना आपको लगेगा रिजल्ट आने में। उसके बाद आएगा मेंस का फॉर्म, 15 दिन बाद लगभग मेंस का फॉर्म आएगा। फॉर्म लगभग जो है वो 20-25 दिन वो भरे जाएंगे। उसके फिर जो है एक महीना बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा, उसके लगभग 10 दिन बाद आपका मेंस एग्ज़ाम होगा। मेंस एग्ज़ाम होते होते लगभग आपका ये अगस्त या सितंबर नेक्स्ट ईयर आ ही जाएगा, अगर सब कुछ विधिवत तरीके से चला, कहीं कोई अड़चन नहीं आई और टाइम पे दिसंबर में नोटिफिकेशन आ गया, जैसा कि संभावित है, काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं ऐसा, कई एक अनऑफिशियल सोर्सेज से ऐसी जानकारी मिली है। तो अगर सब कुछ ठीक रहा तब जाके आपका लगभग एक साल यानी 10 महीने तो आपके कहीं नहीं गए, 10 महीने आपको मिल रहे हैं एक प्रॉपर तैयारी के लिए। अगर उसको हटा भी दें तो भी 6-7 महीने तो आपके प्री की तैयारी के लिए मिल ही रहे हैं। और इस प्री में आपको करना क्या है, केवल जीएस और hindi दो चीज़ें हैं। अब जीएस में भी क्या पोर्शन, केवल वैसे लगाना बेमानी है, अगर आप नए हैं तो आपको उसमें समय लगेगा, लेकिन अगर आपकी दिशा सही है और मतलब एक प्रॉपर सही तरीके से अच्छे गाइडेंस के साथ अगर आप इसमें आगे बढ़ते हैं तो निश्चित तौर पे आप इसमें सफल हो सकते हैं। यकीन मानिए, एक साल में uppsc निकालने वालों की भी संख्या बहुत ज़्यादा है। कई सारे आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे जो कि uppsc जैसा एग्ज़ाम भी निकाल लेते हैं। तो ये तो roaro का एग्ज़ाम है जो कि उसकी अपेक्षा काफ़ी सरल है, या uppcs की भी अपेक्षा ये काफ़ी सरल है। तो आपने तो ये भी सुना होगा ना कि लॉकडाउन भर में लोग तैयारी करके और पीसीएस वगैरह के एग्ज़ाम निकाल लिए। तो ये तो उसकी तुलना में काफ़ी सरल है, इसमें आप आसानी से कर सकते हैं। आसानी से तो नहीं, लेकिन थोड़ा मुश्किल से कर सकते हैं, परंतु कर ज़रूर सकते हैं, बस बशर्ते आपकी दिशा सही होनी चाहिए। अब दिशा कैसे सही होगी, देखिए मैंने अपना जो मेरे चैनल का सबसे पहला वीडियो था उसमें मैंने अब तक के सारे वीडियो का सबसे महत्वपूर्ण बात बताई थी, और बाकी सारे चैनल वाले मेरे भी सारे वीडियो समझ लीजिए उसी के एक अनुसार ही रहते हैं। उसमें क्या मैंने बातें बताई थी कि किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में अगर आपको सफल होना है तो उसके 4 मूल मंत्र मैंने बताए थे। उसमें से पहला जो था वो ये था कि आप ऑफिशियल सिलेबस देखें, इधर उधर ना भागें, चैनलों पे ना जाएं, ऑफिशियल सिलेबस देखें। उसके बाद था कि प्रीवियस ईयर प्रश्नों को एनालाइज करें।
उसके बाद था कि स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो करें, ये सारी बातें। और चौथा था कि स्टैंडर्ड जो बुक्स या टेस्ट सीरीज उसको सॉल्व करें। तो ये चार स्टेप्स होते हैं किसी भी परीक्षा की तैयारी के, और इन सब में ही लोग इधर उधर भागते रहते हैं, इधर उधर चैनलों के पीछे भागते रहते हैं, क्योंकि वो नए होते हैं, उनको अंदाज़ा नहीं रहता है। लेकिन अपने चैनल में मैंने सबसे मूल बात सबसे पहले बता दी थी, और इसीलिए मैं कहना चाहूँगा ro ARO का जो ऑफिशियल सिलेबस है उसको आप देखिए। अगर आपके पास नहीं है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। दूसरी बात कि प्रीवियस ईयर प्रश्नों को देखिए और इससे आप एक अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। ये आपको जब खुद से ये ज्ञान हो जाएगा तो फिर आपको कोई किसी की ज़रूरत नहीं रहेगी, आप अपनी ही तैयारी सेल्फ स्टडी बहुत बेहतरीन ढंग से कर सकते हैं। तीसरी बात कि प्रीवियस ईयर प्रश्नों के साथ साथ में स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो कीजिए। स्टैंडर्ड बुक्स अगर आप नए हैं तो आपको शायद जानकारी ना हो कि स्टैंडर्ड बुक्स कौन सी होती हैं या किसको फॉलो करें। तो इसके लिए एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो जो कि काफ़ी सारे लोगों द्वारा सराहा भी गया है, उसको हमने जो है अपने चैनल पे डाला हुआ है और वो आप लोग जो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको आप देख लीजिएगा। दोस्तों तैयारी की दिशा आपकी इसलिए भी सही होनी चाहिए कि आप केवल इन सब चीज़ों को तो फॉलो करें ही, official syllabus, previous year paper, standard books, इन सबको तो आप फॉलो करें ही, लेकिन साथ में आप ये भी एक अप्रोच फॉलो करें कि प्री के साथ में आप मेंस का भी काफ़ी हद तक पोर्शन जो है वो अभी से कवर करते चलें। उसमें हम कैसे करेंगे इस पे हमारी कई सारी वीडियोज भी पड़ी हुई हैं और साथ में हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें भी आपको प्री और मेंस दोनों के मिले जुले जो है नोट्स वो तैयार किए जा आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। उसके साथ साथ में जो ऐसे राइटिंग की प्रैक्टिस है वो भी एक रेगुलर तरीके से कराई जाती है। तो अगर आप सीरियस एस्पिरेंट हैं और केवल आपका पढ़ाई ही मकसद है तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे ऐसे राइटिंग की सीरियस प्रैक्टिस कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। इसके अलावा मैं एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि अगर मान लीजिए कि आपका इस पेपर में नहीं भी होता है, जैसे आप पहले से ही आपके मन में एक दुविधा है कि हम तो फ्रेशर हैं, हमारा कैसे होगा, तो अगर मान लीजिए इन केस आपको, वैसे तो आप अगर प्रॉपर गाइडेंस में अच्छे तरीके से अच्छी दिशा में सार्थक प्रयास करेंगे पूरी मेहनत के साथ तो निश्चित तौर पे आपका सिलेक्शन होगा, कोई उसको नहीं रोक सकता है। लेकिन मान लीजिए इन केस एक परसेंट आप रख लीजिए कि आपका अगर सिलेक्शन नहीं भी होता है तो भी मैं ये एक बात गारंटी के साथ कहता हूँ कि आप अगर कोई भी तैयारी परीक्षा के दबाव में आके करते हैं, यानी कि पेपर का जो प्रेशर होता है वो आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन करा देता है। अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी जो है वो ये मान के कर रहे हैं कि अरे इस डेट को परीक्षा, हमें तो जो है वो तैयारी मतलब जल्दी जल्दी ये चीज़ें कंप्लीट करनी है, तो आपकी पढ़ाई के घंटे भी बढ़ जाएंगे, आपकी पढ़ाई की मेहनत भी बढ़ जाएगी और आप एक बहुत अच्छे तरीके से मेहनत कर रहे होंगे। तो इससे आपका भले ही अगर मान लीजिए एक परसेंट पेपर नहीं भी निकला तो भी आप उस पेपर के काफ़ी हद तक करीब पहुंच जाएंगे, आप कट ऑफ के काफ़ी हद तक पास में पहुंच जाएंगे, आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी दिशा में हो रही होगी।
इसके साथ साथ मान लीजिए कि आपका आरओ में नहीं हुआ तो क्या उसी समय में लोअर पीसीएस का भी वैकेंसी आई हुई होगी, लगभग जो उस समय मेंस का टाइम होगा उसी समय में आपका लोअर पीसीएस का भी मेंस होगा, और तो उसमें आप जो है क्वालिफाई कर सकते हैं। या फिर हो सकता है उस समय में कोई अदर एग्जाम आ गया हो तो उसमें आप जो है एलिजिबल हो सकते हैं, उसको आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। एक बार अगर आपने स्टडी बेहतर तरीके से कर ली, आप अगर बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी कर लेते हैं तो फिर आपको कोई डर नहीं रहना चाहिए। जो भी वैकेंसी आएगी उसमें आप अप्लाई करके और उसमें सफल हो सकते हैं। तो इसलिए मेरा ये मानना है कि आप इस अगर आर ओ आर ओ परीक्षा में फोकस करना चाहते हैं, आप फ्रेशर हैं, पहली बात कि आप अगर अच्छी तरीके से तैयारी करते हैं आपका निश्चित तौर पे इसमें सिलेक्शन होगा। अगर नहीं भी होता है इनकेस तो भी आप परीक्षा के काफ़ी निकट पहुंच जाएंगे और किसी अन्य समकक्ष लेवल की परीक्षाओं में आप निश्चित तौर पे पास कर जाएंगे। तो इसलिए आप कोई भी कंफ्यूजन ना रखिए मन में और निर्द्वंद होकर आगे बढ़ते रहिए। चलिए, ये था वीडियो हमारा जो कमेंट्स आते हैं उनसे रिलेटेड। अब ये कमेंट्स चूँकि कई सारे लोगों को रहते हैं तो इसलिए मैं इसको वहीं पे अलग-अलग कमेंट ना करवा के मैंने ये सोचा कि इस पे मैं ही एक वीडियो लेके आ जाता हूँ, जिससे और भी जो ऐसे freshers हैं जिनके मन में ये डाउट्स हैं तो उनके भी दुविधा ये क्लियर हो सके और वो एक बेहतरीन दिशा में तैयारी कर सकें। चलिए, आज का ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।